हेलो एवरिवन आपका एडवांस स्कूल की ओनलाइन क्लासिस में आपका स्वागत है हम आज बात करते हैं लाउफ रेसी प्रोकल प्रोपोर्शन इसकी वही लाउफ रेसी प्रोकल प्रोपोर्शन लेक्चर नंबर 5 है 11 क्लास लाउफ रेसी प्रोकल प्रोपोर्शन कि लाउफ रेसी प्रोकल्ट प्रोपोर्श कि अब क्या कहते हैं पहले इसको समस्ते देखो भई यह क्या कहता है कि माल लिया एक एलिमेंट लिया एक लिया बी और एक लिया अब यह करता है कि ratio of masses of a and b a और b का masses का ratio लेना कैसे a c के साथ combine करके कोई product बनाता है बी c के साथ combine करके कोई product बनाता है अब यह करता है कि a combine करता है fix mass of c के साथ b combine करता है fix mass of c के साथ तो अब a ने c के साथ कोई compound बनाया है उसमें a का coin कोई तो mass होगा ठीक है बी ने c के साथ combine बनाया तो उसमें उसका कुछ mass होगा और याद रखना है यह दोनों a जब c के साथ combine करता है तो इसका mass fix है जो एका इसके साथ जो रेश्य करेंगे तो रेश्य क्या होगा वही होगा या waiting नोगज यह समझें एक आप जैसे एक्जम्पल है पर दिपका कारबन all irrigation और अब कार्बन आइड्रोजन बढ़ते हैं क्या मिलेगा मिलते हैं और यह से क्या बढ़ेगा वोटर और आपस में क्या बना देंगे यह अब यह देखो कार्बन अब सीच फॉर लिखता हूं मैं सीच फॉर सिच्प पॉर में क्या सकता हूं कारबन आइडोजhr क फॉर घ्र धेच्टने ऑम्प्राद्र मिकार पॉरटर वोटर करो एस हम और एक सीजनल का तुम यहां पर किताना चिजन और यहांपर कितना इसका लेकिन एक बात बताई थी कि carbon combine करेगा इस फिक्स मास जितने के साथ carbon combine करेगा उतने इसाथ oxygen करेगा माल लिया हम hydrogen का ratio fix लेते हैं जिसको बोलते हैं 4 ग्राव्ण क्या बोलेगे बई 4 ठीक है जब hydrogen 4 है तो carbon 12 है अब क्या करें hydrogen 2 है इसको 4 बनाना तो twice करें इसका twice कर दिया तो मै क्या करना पड़ेगा oxygen का भी twice करना पड़ेगा क्योंकि अमने third element क्या लेना है ratio of mass fix लेना अब देखो ज्यान से दोनों तरफ होगा oxygen कितना है 32 carbon कितना है 12 तो अब यहांसे ratio कितना है 12 ratio 32 यानि अगर 4 से divide करता हूं बताओ थरी ratio 8 ठीक है इस carbon में 4 ग्राम hydrogen के साथ जब combine करता है CS4 बनता है तब में तो वो क्या है वो अथा 12 मास लगता carbon का और जब यह oxygen water की formation में 2 ग्राम के साथ तो 16 ग्राम होता है लेकिन अगर 4 ग्राम लेकता हूं तो कितना होगा 32 क्योंकि यह 4 हमने क्या करना है constant रखना भी constant quantity लेनी है अब इसमें 3 ratio 8 आता हूं और हमने क्या कहा था कि यह carbon oxygen carbon का कितना बताओ 12 oxygen का कितना हो जाएगा यहां पर 32 चार से डिवाइड करता हूं तो क्या जाएगा 3 ratio 8 देखो भई जिस रेशो में carbon और hydrogen carbon oxygen separately hydrogen के fixed mass के साथ combine किये थे उसी ratio में यह आपस में combine करते हैं क्या करते हैं भई उसी ratio में यह आपस में combine करते हैं फिर से देखो लाओ रेशी पर पर पोगुशन क्या कहता हैं carbon को मान लिया ए मनना था इसको बी मान लिया इसको सी मान लिया क्या कहा था के ratio of masses of two elements a and b which combine with fixed mass of third element c by carbon hydrogen के साथ combine हो गया carbon किसे साथ combine हुआ है hydrogen के साथ कम्बाइन करके c4 बना दिया oxygen ने hydrogen के साथ combine कर यह किसकी formation करी है water की formation करी है carbon ने hydrogen के साथ c4 को बनाया है oxygen ने hydrogen के साथ water को बनाया अब क्या करना है देख सकते हो carbon का 12 होता hydrogen का कितना होता है ठीक है अब water में इसका कितना है तू इसका कितना है 16 लेकिन हमने का है कि यह combine करते ठीक है लेकिन हमने hydrogen क्या करना पड़ेगा फिक्स करना पड़ेगा तो मैं ऐसे कह सकता हूँ कि 4 गराम CH4 में 4 गराम hydrogen 12 गराम के साथ combine करता है याद रखा भी अब लेकिन water में कितना है तू गराम आइड्रोजन तू गराम आइड्रोजन 16 गराम के साथ कम्माइन करता है किसके साथ करता है 16 के साथ अब अगर इसका 4 गराम लेंगे तो इसका कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा तो क्या किया है 12 रेश्यो 32 इसमें 12 है और इसमें कितना है 32 अलाकि बात देखना यहां पर हमने 2 लिया है, 2 का क्या करना पड़ेगा 4, क्योंकि 4 हमने क्या मान फिक्स मनना, तो जो रेश्यो इसमें होगा, वही रेश्यो कि इसमें हो जाएगा, CO2, तो यही बताए था, कि जो यह अपस में कंबाइन करते वक्त, जो मान लिया करबन का जो यहां पर रेश्यो बढ़ा है, और यहां पर बढ़ा है, वही रेश्यो यह दोन्नों अपस में कंबाइन करेंगे, तब बढ़ेगा, चीक है, इस नियदार लाओ फे, रैसी प्रोकल प्रपोर्शन एक बार और इसी को एक्षिन ने करते हैं भई देखो फिर से एक बार देखो हमने क्या बता था कार्बन लिया है और आइड्रोजन लिया है और आइड्रोजन के साथ कंबाइन करके लेकिन अमने आइड्रोजन का क्या करना है मास फिक्स करना है तो यहां भी कितने के साथ करना पड़ेगा अगर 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 0 हो जाएगा तो ओक्सीजन का पितना हो जाएगा 32 यह carbon है यह oxygen है तो carbon और oxygen का ratio गितना आया 12 ratio 32 यानी 3 ratio 3 ratio 3 ratio 8 फिर क्या किया कि तब तो वो आफिजा सब्सक्राइब करेंगे कैसे क्या बनाया है सिभ्व्य सब्सक्राइब करेंगे क्या हो जाएगा तो यह लाउफ रहेंसिप्रों कल था आसा ग्या पूसों जो आया होगा ठीक है और आगे बात करते हैं अगल लेक्सर में बात करेंगे ठीक है भी आगे